Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लेकर के आए हैं एनसीईआरटी वो क्लास टेन को हिस्ट्री को समकालीन विश्व और भारत। तो इसमें हमारा आज का चैप्टर है फोर। इस चैप्टर का टॉपिक है भूमंडलीकृत विश्व का बनना। तो आइए जानते हैं सबसे पहले भूमंडली भूमंडलीकरण क्या है। तो भूमंडलीकरण वह प्रक्रिया है जिसके माध्यम से संपूर्ण विश्व की अर्थव्यवस्था को संसार की अर्थव्यवस्था के साथ एकीकृत करना है और वस्तुओं, सेवाओं, व्यक्तियों और सूचनाओं का राष्ट्रीय सीमाओं के आर पार स्वतंत्र रूप से संचरण ही वैश्वीकरण या फिर भूमंडलीकरण कहलाता है। वैश्वीकरण या फिर भूमंडलीकरण। तो भूमंडलीकरण है क्या? भूमंडलीकरण वह प्रक्रिया जिसके माध्यम से संपूर्ण विश्व, पूरा विश्व की अर्थव्यवस्था को संसार की अर्थव्यवस्था के साथ एक साथ करता है, एकीकृत करता है। और जैसे कोई भी वस्तु हो गया या फिर सेवा, किसी प्रकार की सेवा, व्यक्तियों और सूचनाओं का राष्ट्रीय सीमाओं के आर पर स्वतंत्र रूप से संचरण ही वैश्वीकरण कहलाता है या फिर भूमंडलीकरण इसी को कहते हैं। तो जब हम वैश्वीकरण की बात करते हैं तो आमतौर पर आमतौर पर ऐसी आर्थिक व्यवस्था की बात करते हैं जो मोटे तौर पर पिछले लगभग पचास सालों में ही हमारे सामने आई है। लेकिन जैसा कि आप इस चैप्टर में देखेंगे कि भूमंडलीकरण विश्व के बनने की प्रक्रिया, व्यापार का काम, काम की तलाश में एक जगह से दूसरे जगह लोग जो आना जाना करते हैं, चाहे वो काम की तलाश में हो या फिर कोई व्यापार करने के लिए एक जगह से दूसरे जगह जाते हो या फिर किसी तरह किसी कारण कोई प्रताड़ित होता है तो वो भी उस वजह से भी लोग एक एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं। पूंजी और बहुत सारी चीज़ों की वैश्विक आवाजाही का एक लंबा इतिहास रहा है पहले से ही। और आज जब हम अपने जीवन में वैश्विक आपसी संपर्कों के बारे में सोचते हैं तो उन युगों के बारे में भी जानना चाहिए जिनसे गुजरते हुए हमारी यह दुनिया ऐसी बनी है। तो इतिहास के हर दौर में मानव समाज एक दूसरे के ज़्यादा नज़दीक आते गए हैं। प्राचीन काल से ही यात्री, व्यापारी या फिर पुजारी या फिर तीर्थयात्री तीर्थयात्री के लिए भी एक जगह से दूसरी जगह लोग जाते हैं। ज्ञान प्राप्त करने के लिए भी लोग एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं पढ़ने के लिए। अवसरों पहले भी लोग ज्ञान प्राप्ति के लिए, जैसे चीनी यात्री भारत में आया, भारत से लोग भी विदेश में गए पढ़ने के लिए, ज्ञान प्राप्ति के लिए, उसी तरह से आज भी वही काम हो रहा है, लगातार यह चल रहा है। और अवसरों और आध्यात्मिक शांति के लिए भी या फिर उत्पीड़न यातनापूर्ण जीवन से बचने के लिए भी लोग दूर दूर की यात्रा यात्रा करते रहे हैं, आज पहले भी और आज भी। अपनी यात्राओं में ये लोग तरह तरह की चीज़ें जैसे मूल्य मान्यता, मान्यताएँ, हुनर, विचार, पैसा, आविष्कार और यहाँ तक कि कीटाणु और बीमारियों का भी साथ, जैसे आप कोरोना वायरस को ही ले लीजिए, जो चाइना से आया और जहाँ जहाँ से लोग एक दूसरे से चाइना से लोग जिस जिस कंट्री में गए और इस तरह से कोविड नाइन्टीन को अपने साथ लेकर लेकर चले गए। तो सभी प्रकार के, चाहे वह पैसा हो, हुनर हो, विचार हो या फिर आविष्कार हो या फिर कीटाणु वायरस कुछ भी, सभी प्रकार की चीज़ों को अपने साथ कैरी करते हैं, लेकर के जाते हैं। लगभग तीन हजार ईसा पूर्व में समुद्री तटों पर होने वाले व्यापार के माध्यम से सिंधु घाटी की सभ्यता उस इलाके से भी जुड़ी हुई थी जिसे आज हम पश्चिमी एशिया के नाम से जानते हैं। तो हजार साल से भी ज़्यादा समय से मालदीव के समुद्र में पाई जाने वाली कौड़ियाँ, जिन्हें पैसे या मुद्रा के रूप में इस्तेमाल किया जाता था, चीन और पूर्वी अफ्रीका तक पहुँचती थी, पहुँचती रही है। बीमारी फैलाने वाले कीटाणुओं को दूर दूर तक पहुँचने का इतिहास भी सातवीं सदी तक ढूंढा जा सकता है। सातवीं सदी में भी देखा गया है कि अपने साथ लोग कीटाणु और वायरस को भी कैरी किए। तेरहवीं सदी के बाद तो इनके प्रसार को निश्चय ही साफ देखा जा सकता है और इसको तो इसी को तो बोलते हैं वैश्वीकरण। तो वैश्वीकरण की भूमंडलीकरण या फिर वैश्वीकरण की शुरुआत भारत में कब हुई? सवाल उठता है कि भारत में भूमंडलीकरण की शुरुआत कब हुई? तो 1991 में अपनाई गई नई आर्थिक नीति से भूमंडलीकरण की शुरुआत हुई भारत में। और भूमंडलीकरण का आशय था विभिन्न देशों के बाजारों और उनमें बेची जाने वाले वस्तुओं में एकीकरण से है, जिसमें विदेशी व्यापार की बढ़ती हुई प्रवृत्ति, उन्नत प्रौद्योगिकी की निकटता आदि के कारण विश्व व्यापार को बढ़ावा मिलता है। भूमंडलीकरण से विश्व, संपूर्ण विश्व में परस्पर सहयोग और समन्वय में से एक बाजार के रूप में कार्य करने की शक्ति को प्रोत्साहन मिलता है भूमंडलीकरण से ही। तो भूमंडलीकरण से संपूर्ण विश्व में हम इस प्रकार इसको कह सकते हैं कि भूमंडलीकरण से ही संपूर्ण विश्व में परस्पर सहयोग और समन्वय से एक बाजार के रूप में कार्य करने की शक्ति मिलती है, शक्ति का प्रोत्साहन मिलता है। तो भूमंडली भूमंडलीकरण की प्रक्रिया के अंतर्गत वस्तुओं और सेवाओं के एक, एक देश से दूसरे देश में आने और जाने के अवरोधों को समाप्त कर दिया जाता है और इसी प्रकार से संपूर्ण विश्व में बाजार शक्तियाँ स्वतंत्र रूप से कार्य करने लगती है।
भूमंडलीकरण के परिणाम स्वरूप विश्व के सभी देश में वस्तुओं की कीमत लगभग समान होती है। संपूर्ण विश्व की अर्थव्यवस्था में सभी व्यापारिक प्रक्रियाओं, सभी व्यापारिक क्रियाओं का अंतर्राष्ट्रीयकरण ही भूमंडलीकरण के स्वरूप का निर्धारण करती है। तो अब सवाल उठता है कि भूमंडलीकरण का उद्देश्य क्या है? क्या उद्देश्य हो सकता है भूमंडलीकरण का? तो भूमंडलीकरण के माध्यम से विश्व की अर्थव्यवस्था को एकीकृत करके स्वतंत्र और मुक्त व्यापार नीति को अपनाया है। संपूर्ण देश को एक आर्थिक अर्थतंत्र के माध्यम से जोड़ना ही भूमंडलीकरण का प्रमुख उद्देश्य है। इसका प्रमुख उद्देश्य यही है कि संपूर्ण देश को एक आर्थिक अर्थतंत्र के माध्यम से जोड़ता है। और इसके अलावा भूमंडलीकरण के द्वारा ही विश्व व्यापार की काफ़ी काफ़ी तीव्र गति से विस्तार करना है और इसके विस्तार के उद्देश्य होता है। भूमंडली के कारण स्थानीकरण के मौद्रिक घाटा को कम होता है, मौद्रिक घाटा कम होता है और बाह्य उदीकरण, उदारीकरण के तहत विदेशी वस्तुओं, सेवाओं, प्रौद्योगिकी पूंजी से आयात, पूंजी के आयात से प्रतिबंध हटा हटता है। तो ये सब विशेषता है भूमंडलीकरण का। और भूमंडलीकरण के प्रोत्साहित करने वाले कारक में जैसे हो गया तकनीकी ज्ञान का विस्तार, उदारी, उदारीकरण की प्रक्रिया, बहु बहुराष्ट्रीय कंपनियों का विस्तार होता है उदारीकरण के कारण, भूमंडलीकरण के कारण, और विदेशी व्यापार में विस्तार होता है भूमंडलीकरण के कारण। तो ये सब भूमंडलीकरण को प्रोत्साहित करने वाले कारक हो गया। व्यापार एवं प्रशुल्क संबंधी सामान समझौते गैट भी इसमें एक प्रोत्साहित करने वाला कारक है। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना जो हुआ है वह भी भूमि भूमंडलीकरण को प्रोत्साहित करने वाले कारक में से एक कारक है। इसके अलावा भूमंडलीकरण के कारण पिछले 50 वर्षों के दौरान तकनीकी ज्ञान का काफ़ी तीव्र गति से विकास हुआ है और इस तकनीकी के ज्ञान के द्वारा परिवहन प्रौद्योगिकी से अब दूर देशों तक वस्तुओं का कम लागत में पहुंचाना संभव हो गया है। सूचना और संचार प्रौद्योगिकी ने विश्व की संपूर्ण अर्थव्यवस्था को एक सुनियोजित सुनिश्चित योजना से स्पष्ट और सरल बना दिया है। तो आइए देखते हैं कि रेशम मार्ग सिल्क रूट से जुड़ती दुनिया आधुनिक काल से पहले के युग में दुनिया के दूर दूर स्थित भागों के बीच व्यापारिक और सांस्कृतिक संपर्कों का ज़्यादा जीवंत उदाहरण सिल्क मार्ग के रूप में, सिल्क रूट के बारे में आप लोग जानते होंगे जो चाइना से होकर गुजरता है सिल्क रूट। तो सिल्क रूप के, सिल्क मार्ग के रूप में दिखाई देता है। सिल्क मार्ग नाम से पता चलता है कि इस मार्ग से पश्चिम को भेजे जाने वाले चीनी रेशम, चीनी सिल्क जो होता है, चीनी रेशम का कितना बड़ा महत्व था, बहुत ज़्यादा महत्व था इसका, चीनी रेशम का। इतिहासकारों ने इसी के नाम से तो इसका रूट पड़ा सिल्क रूट। तो इतिहासकारों ने बहुत सारे सिल्क के मार्गों के बारे में बताया है। ज़मीन या समुद्र से होकर गुजरने वाले ये रास्ते न केवल एशिया के विशाल क्षेत्रों को एक दूसरे से जोड़ने का काम करते थे, बल्कि एशिया को यूरोप और उत्तरी अफ्रीका से भी जोड़ने जोड़ते थे। एशिया को यूरोप से भी और उत्तरी अफ्रीका से भी जोड़ते थे। एशिया के जितने भी विशाल क्षेत्र थे उसको तो जोड़ते ही जोड़ते थे, साथ में यूरोप को भी जोड़ते थे और उत्तरी अफ्रीका को भी जोड़ते थे ये सिल्क रूट मार्ग। तो ऐसे मार्ग ईसा पूर्व के समय में ही सामने आ चुके थे और लगभग फिफ्टीन सेंचुरी में, पंद्रह शताब्दी तक अस्तित्व में थे। तो इसी रास्ते से चीनी पॉटरी जाती थी और इसी रास्ते से भारत और दक्षिण पूर्व एशिया के कपड़े, मसाले दुनिया के दूसरे भाग में पहुँचते थे। वापसी में सोने चांदी जैसी कीमती धातुएँ यूरोप से एशिया पहुँचती थी। यहाँ से मसाला जाता था इस रूट से, कपड़े जाते थे और बदले में वहाँ से सोने चांदी जैसी कीमती वस्तुएँ आती थी, यूरोप से एशिया में पहुँचती थी। तो इस तरह से एक कंट्री से एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप में देखिए किस प्रकार से सामान को आदान प्रदान किया जाता था। तो और व्यापार और सांस्कृतिक आदान प्रदान दोनों प्रक्रियाएँ साथ साथ चलती थी। शुरुआती व्यापार के साथ साथ सांस्कृतिक प्रक्रियाएँ भी तो चलती थी। हमने अभी अभी पढ़ा कि जो लोग यहाँ से कहीं भी दूसरे जगह जाते थे तो उसके द्वारा अपने साथ वो जितने प्रकार के उनके अंदर गुण हो, ज्ञान हो, संस्कृति हो या पैसे हो या फिर कोई बीमारी या फिर कोई वायरस या कोई बैक्टीरिया हो, सभी अपने साथ कैरी करते थे, अपने साथ ले जाते थे जहाँ भी जाते थे। जहाँ के लोग अगर एक दूसरे जगह जाते हैं तो अपने साथ ये सारी चीज़ों को लेकर के जाते थे। तो व्यापार संस्कृति आदान प्रदान दोनों प्रक्रियाएँ साथ साथ चलती थी, व्यापार भी और संस्कृति आदान प्रदान भी। शुरुआती काल के ईसाई मिशनरी निश्चय ही इसी मार्ग से एशिया में आते होंगे, ऐसा अनुमान है। तो कुछ सदी बाद मुस्लिम धर्मोपदेशक भी इसी रास्ते से दुनिया में फैले। इससे भी बहुत पहले पूर्वी भारत में उपजा बौद्ध धर्म सिल्क मार्ग। बौद्ध धर्म सिल्क मार्ग की विविध शाखाओं से ही कई दिशाओं में फैल चुका था।
तो ये था सिल्क रूट। सिल्क रूट रेशम मार्ग, जिसको रेशम मार्ग के नाम से जाना जाता है, सिल्क मार्ग के नाम से ही पता चलता है कि इस मार्ग से पश्चिम को भेजे जाने वाले चीनी रेशम यानी चीनी सिल्क का कितना बड़ा महत्व था। तो इसका बहुत बड़ा महत्व था चीनी सिल्क का, बहुत ज़्यादा महत्व था। और ये सिल्क रूट जो होता था, एशिया के जो बड़े बड़े शहर या फिर बड़े बड़े कंट्री हुआ करता था, उसको एक साथ जोड़ता ही था, साथ में यूरोप को भी और अफ्रीका को भी ये रूट, सिल्क रूट जोड़ने का काम करता था। तो लोग इसी के द्वारा आप अपना आप संस्कृति को भी और व्यापार को भी, संस्कृति और व्यापार इस तरह से देखा गया कि दोनों एक साथ चलता था। तो संस्कृति और व्यापार का आदान प्रदान इस प्रकार से होते रहा। जैसे आप देखते हैं, आप हमारा टॉपिक है भोजन की यात्रा, स्पैघेती और आलू। आपको पता होगा कि आलू भी हमारे देश में, भारत में आलू की खेती नहीं होती थी पहले। आलू के बारे में भारतीयों को जानकारी नहीं था। आलू भी पहले, आलू भी बाहर से ही आया है, विदेश से ही आया है। यहाँ के लोग जब आलू आया यहाँ आए भारत में, तो आलू का जब उपज होने लगा तो यहाँ के लोगों में एक आमूलचूल परिवर्तन देखने को मिला। यहाँ का लोगों का मुख्य भोजन बन गया आलू। तो इस प्रकार से बहुत सारा परिवर्तन देखने को मिला। तो आइए देखते हैं कि भोजन की यात्रा जैसे स्पैघेती और आलू है, तो इसका क्या प्रभाव पड़ा। तो हमारे खाद्य पदार्थ दूसरे देशों के बीच संस्कृति आदान प्रदान कई उदाहरण पेश करते हैं। जब भी व्यापारी और मुसाफिर किसी नए देश में जाते थे तो जाने अनजाने में वहाँ नई फसलों के बीज बोआते थे। संभव है कि दुनिया के विभिन्न भागों में मिलने वाले झटपट तैयार होने वाले खाद्य पदार्थों के भी साझा स्रोत रहे हों। तो आइए जानते हैं कि स्पैघेती और नूडल्स का ही जैसे उदाहरण लेते हैं। माना जाता है कि नूडल्स चीन से पश्चिम में पहुँचे और वहाँ उन्हीं से स्पैघेती का जन्म हुआ। चीन से पश्चिम में पहुँचा है और वहीं से वहाँ से ही स्पैघेती का जन्म हुआ। या फिर संभव इस प्रकार से माना जाता है, या संभव ये भी संभव हो सकता है कि पास्ता अरब यात्रियों के साथ पाँचवीं सदी में सिसिली पहुँचा, जो अब इटली का ही एक टापू है, अभी इटली का टापू है सिसिली। तो पाँचवीं सदी में इस तरह का अनुमान लगाया जाता है कि वहाँ पर पहुँचा यात्रियों के साथ। और इसी तरह के आहार भारत और जापान में भी पाए जाते हैं, इसलिए हो सकता है कि हम कभी ना जान सके कि उनका जन्म कैसे हुआ होगा। और फिर इन अनुमानों के आधार पर इतना ज़रूर कहा जा सकता है कि आधुनिक काल से पहले भी दूर देशों के बीच संस्कृति लेन देन चलता रहा है और आज भी चल रहा है। सोया, आलू, मूंगफली, मक्का, टमाटर, मिर्च, शकरकंद और ऐसे ही बहुत सारे दूसरे खाद्य पदार्थ लगभग पचास सौ साल पहले हमारे पूर्वजों के पास नहीं थे। ये खाद्य पदार्थ यूरोप और एशिया में तब पहुँचे जब क्रिस्टोफर कोलंबस, आपको पता होगा, आपने नाम सुना होगा क्रिस्टोफर क्रिस्टोफर कोलंबस का, जिसने भारत की खोज के लिए निकला था, लेकिन गलती से इसने भारत की खोज न करके अमेरिका की खोज की थी कोलंबस ने। तो जब कोलंबस क्रिस्टोफर कोलंबस एशिया में या एक खाद्य पदार्थ सोया हो गया, आलू हो गया, मूंगफली, टमा मक्का, टमाटर और मिर्च, शकरकंद एशिया में तब पहुँचा जब क्रिस्टोफर कोलंबस गलती से उन अज्ञात महाद्वीपों में पहुँच गया था, जिन्हें बाद में अमेरिका के नाम से जाना जाने लगा था। यानी कोलंबस जो था वो भारत की खोज के लिए निकला था और अमेरिका की खोज किया, गलती से अमेरिका पहुँच गया था। यहाँ अमेरिका का मतलब उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका करी और करीबियन द्वीप समूह से सभी से है। तो दरअसल हमारा हमारे बहुत सारे पदार्थ अमेरिका के मूल निवासियों यानी अमेरिकन इंडियनों से हमारे पास आए हैं। तो कई बार नई फसलों के आने से जीवन में ज़मीन आसमान का फ़र्क आ जाता है। साधारण से आलू का इस्तेमाल शुरू करने पर यूरोप के गरीबों की अमूल रूप में बदल दी गई थी। उनका जो भोजन था बेहतर हो गया, उनकी जो कुपोषण, कुपोषित थे, बहुत सारे लोग गरीबी के कारण कुपोषित थे, तो उनके आलू के कारण उनमें औसत आयु बढ़ने लगी। और आयरलैंड के करीब काश्तकार तो आलू पर इस हद तक निर्भर हो चुके थे कि जब 1840 के दशक में, दशक के मध्य में किसी बीमारी के कारण आलू की फसल खराब हो गई थी तो लाखों लोग भूखमरी के कगार पे आ गए थे। भूखमरी के कारण मौत के मुंह में चले गए थे लाखों लोग। सोचिए किस प्रकार से लोग अपने आप को मुख्य भोजन के रूप में आलू लेना शुरू किया था और उनका मुख्य भोजन उन्होंने, उन लोगों ने अपना मुख्य भोजन आलू को ही बना लिया था, जिसके चलते जब आलू की फसल खराब हुई तो लाखों लोग भूखमरी के कारण मौत के मुंह में चले गए थे, भूखमरी के कगार पे आ गए थे। तो ये आलू जो आया, और आलू को उपज होने से यूरोप में बहुत परिवर्तन देखने को मिला। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा बिजाई, बीमारी और व्यापार।
तो विजय बीमारी और व्यापार जानने से पहले अभी थोड़ा हम लोग जानते हैं कि बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ का विस्तार कैसे हुआ। तो विश्व के सभी देशों को एक दूसरे से जोड़ने में बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ का विशेष योगदान है, क्योंकि ये कंपनियाँ सुविधा के अनुसार किसी भी देश में स्थापित कर दी जाती है। विश्व के देशों में जहाँ पर सस्ता श्रम और स्थापित करने के अन्य सस्ते साधन उपलब्ध होते हैं, यहाँ यह स्थापित कर दी जाती है। कंपनियाँ कहाँ स्थापित होती है? कंपनियाँ तो वहीं स्थापित होगा जहाँ पर सस्ते श्रम हो और उस जगह पर सस्ता श्रम होना चाहिए। तो जहाँ पर सस्ते श्रम की सुविधा अगर मिल जाता है, उसका जगह मिल जाता है, तो वहाँ पर उस जगह पर ही कंपनियों को स्थापित किया जाता है। तो सस्ता श्रम स्थापित करने के अन्य सस्ते साधन उपलब्ध होते हैं, वहाँ ये स्थापित कर दी जाती है, जिससे लागत में कमी आती है और कंपनी लगाने में जो पूंजी लगती है उससे उसमें कमी आती है, क्योंकि आपको जो श्रम मिल रहा है सस्ते मिल रहा है। तो इसके साथ ही प्रतियोगिता का कम सामना भी करना पड़ता है। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ वस्तुओं, सेवाओं और सूचनाओं को विश्व स्तर पर उपलब्ध कराती है। जैसे कि एक बहुराष्ट्रीय कंपनी अमेरिका के अनुसंधान केंद्र में अनेक उत्पादों का डिजाइन एवं आकार तैयार करती है, लेकिन श्रम सस्ता होने के कारण चीन में पुर्जों को तैयार किया जाता है। क्योंकि श्रम सस्ता है इसलिए चीन में उसका पुर्जा जो होता है उसको तैयार किया जाता है। तो विदेशी व्यापार में विस्तार में भूमंडलीकरण की प्रक्रिया नियंत्रित हुई है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद लगभग सभी देशों के विदेशी व्यापार में वृद्धि हुई और विश्व व्यापार संगठन द्वारा घरेलू बाजार को भी विश्व बाजार में वस्तुओं और सेवाओं को भेजने का अवसर मिला। तो देखते हैं भूमंडलीकरण, विजय बीमारी और व्यापार ये है क्या। तो भूमंडलीकरण के कारण आपको पता होगा कि भूमंडलीकरण के कारण मनुष्य की जीवन पद्धति, उनका गुण और रहन सहन और जीवन स्तर पर इसका व्यापक प्रभाव पड़ा। विश्व व्यापार संगठन के द्वारा प्रतियोगिता बाजार को बढ़ावा मिला और इसके साथ ही रोजगार के अवसरों में कमी आई। औद्योगिकरण के द्वारा आधुनिक मशीनों का स्वचालित उपयोग और सूचना प्रौद्योगिकी के विस्तार में विस्तार के तीव्रगामी होने के कारण मानवीय शक्ति और श्रम की गुणवत्ता में भी कमी आई। तो भूमंडलीकरण ने रोजगार की सर्वाधिक प्रभावित किया है, क्योंकि श्रमिकों के जहाँ पर अच्छा रोजगार मिलता है वहीं पर काम करने चले जाते हैं।
तो औद्योगिकरण का रोज़गार की प्रक्रिया को प्रत्यक्ष संबंध होता है। औद्योगिकरण और रोज़गार, ये दोनों की जो प्रक्रिया है, प्रत्यक्ष संबंध होता है इनका। जैसे आप उदाहरण ले लीजिए कि अगर कारखाने का मालिक अपने उत्पादन की लागत को कम करने के लिए श्रमिकों को अस्थायी रोज़गार प्रदान करता है ताकि उसे वर्ष भर वेतन नहीं देना पड़े। तो भूमंडलीकरण के कारण रोज़गार एवं कार्यों मध्य एक रोज़गार और कार्य के बीच एक आपसी अंतर संबंधता की समस्या बनी हुई है और इसी कारण से श्रमिकों को उनके स्तर के अनुसार रोज़गार नहीं मिल पाता है, जिससे रोज़गार के अवसरों का प्रभाव रोज़गार के जो अवसर होते हैं उस पर भी उसका प्रभाव पड़ता है। तो ये भूमंडलीकरण का प्रभाव अनेक क्षेत्रों पर पड़ता है। तो आइए देखते हैं विजयी बीमारी और व्यापार। तो सोलहवीं शताब्दी में जब यूरोपीय जहाजों ने एशिया तक का समुद्री रास्ता ढूंढ लिया और वे पश्चिमी सागर को पार करते हुए अमेरिका तक जा पहुँचे तो पूर्व आधुनिक विश्व बहुत छोटा सा दिखाई देने लगा। इससे पहले कई सदियों तक हिंद महासागर के पानी में फलता फूलता व्यापार तरह तरह के सामान लोग ज्ञान और परंपरा परंपराएँ एक जगह से दूसरी जगह आ जा रही थी और भारतीय उपमहाद्वीप इन प्रवाहों के रास्ते में एक अहम बिंदु था। पूरे नेटवर्क में इस इलाके का भारी महत्व था। यूरोपियों के दाखिले से आवाजाही और और ज़्यादा बढ़ने लगा और इस प्रवाह की दिशा यूरोप की तरफ़ भी मुड़ने लगी। अपनी खोज के पहले लाखों साल में अमेरिका का दुनिया से कोई संपर्क नहीं था। अमेरिका का और जो दुनिया, पूरे दुनिया से कोई संपर्क ही नहीं था अमेरिका का लाखों साल से पहले। लेकिन सोलहवीं शताब्दी से उसकी विशाल भूमि और बेहिसाब फ़सलें और खनिज पदार्थ हर दिशा में जीवन का रूप रंग बदलने लगा। आज के पेरू और जब अमेरिका का खोज हुआ तो लोग एक जगह से दूसरे जगह आने जाने लगे, व्यापार होने लगा। तो इस प्रकार से जो अमेरिका में जो अमेरिका का जो संस्कृति सी थी, अमेरिका के जो खाद्य पदार्थ थे दूसरे देशों में, दूसरे कंट्री में भी पहुँचने लगा और दूसरे कंट्री से अमेरिका में भी जो खाद्य पदार्थ थे, जो संस्कृति थी, वो भी वहाँ पहुँचने लगा। तो आज के पेरू और मेक्सिको में मौजूद खानों से निकलने वाली कीमती धातु खासतौर से जैसे चांदी हो गया, तो एक जो कीमती धातु थी उसने भी यूरोप की संपदा को बढ़ाया और पश्चिम एशिया के साथ होने वाले व्यापार को गति प्रदान की। सत्रहवीं शताब्दी के आते आते पूरे यूरोप में दक्षिण अमेरिका की धन संपदा के बारे में तरह तरह के किस्से बनने लगे थे।
तो इस प्रकार से देखा जाता है कि सोलहवीं सदी में यूरोप में के नाविकों ने एशिया और अमेरिका के देशों के लिए समुद्री मार्ग खोज लिया और इस खोज ने न केवल व्यापार को फैलाने में मदद की, बल्कि विश्व के अन्य भागों में यूरोप की फतह की नींव भी रखी। तो अमेरिका के विशाल भूभाग के अनाजों और खनिजों ने दुनिया का अन्य भागों के लोगों का जीवन पूरी तरह से बदल दिया और सोलहवीं सदी के मध्य तक पुर्तगाल और स्पेन तो पुर्तगाल और स्पेन द्वारा अमेरिकी उपनिवेशों की अहम भूमिका अहम शुरुआत हो चुकी थी, लेकिन यूरोपियन की यह जीत किसी हथियार के कारण नहीं, बल्कि एक बीमारी के कारण संभव हो पाई थी। यूरोप के लोग पहले ही चेचक की बीमारी से पीड़ित हो चुके थे। ये बीमारी क्या था? चेचक। तो इसलिए यूरोपीय लोगों के शरीर में चेचक के लड़ने के लिए प्रतिरोधन क्षमता विकसित हो चुकी थी। लेकिन दुनिया के अन्य भागों से अलग थलग होने के कारण अमेरिकी लोगों के शरीर में चेचक से लड़ने की प्रतिरोधन क्षमता नहीं थी। यूरोपीय लोग अपने साथ चेचक के जीवाणु भी अमेरिका में लेके गए, क्योंकि आपको पहले भी हमने बताया कि जो लोग अगर कहीं भी जाते हैं तो अपने साथ बहुत सारे पैसा हो, व्यापार हो, चीज़ें हो या फिर बैक्टीरिया हो, वायरस हो, अपने साथ कैरी करते हैं। तो जब यूरोपीय लोग अमेरिका में गए तो उन्होंने चेचक के जीवाणु को भी अमेरिका ले गए, अपने साथ कैरी किए। तो इससे अमेरिकी लोगों में चेचक की बीमारी फैलने लगी, जिसके कारण अमेरिका के कुछ हिस्सों की पूरी आबादी साफ हो गई। इससे यूरोपीय लोगों की आसानी से अमेरिका पर जीत मिल गई। यूरोप में उन्नीसवीं सदी तक कई समस्याएँ थी, जैसे गरीबी, बीमारी और धार्मिक टकराव। धर्म के खिलाफ बोलने वाले कई लोग को सजा का डर था, इसलिए वे अमेरिका भाग जाते थे। उन्होंने अमेरिका में नए सिरे से जीवन की शुरुआत की और काफ़ी तरक्की भी की। अमेरिका में जाकर के अपना जीवन को नए सिरे से शुरुआत किया और तरक्की भी किया, उसमें तरक्की भी मिला उनको। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि यूरोपीय लोगों को आसानी से अमेरिका पर जीत मिल गई। तो इसी को बोलेंगे विजय, बीमारी। बीमारी पर जीत मिला। आ, इसको अमेरिका को तो नुकसान हुआ। अमेरिका में चेचक से लड़ने का जो अमेरिका अमेरिकी लोग थे उनको शक्ति नहीं थी चेचक से चेचक की बीमारी से लड़ने की। और रोग प्रतिरोधक जो क्षमता होता है अमेरिकी लोगों के बीच में नहीं था, क्योंकि संपर्क नहीं था और लोगों से, यूरोपीय लोगों से, और तो उस समय विकसित नहीं हुई थी। और जबकि यूरोपीय लोगों का शरीर में विकसित हो चुकी थी रोग प्रतिरोधन क्षमता। और दुनिया के भाग से अलग होने के कारण अमेरिकी लोग के शरीर में चेचक से लड़ने की प्रतिरोधन क्षमता नहीं थी। तो इस प्रकार से वहाँ की पूरी आबादी चेचक के बीमारी से आ, साफ हो गई और इससे यूरोपीय लोगों का आसानी से अमेरिका पर जीत मिला। तो ये बीमारी के कारण जीत मिला, वायरस के कारण जीत मिला, तो ये एक भी एक कारण बने बना जीत मिलने का दूसरे कंट्री पर। यूरोप में उन्नीसवीं सदी तक कई समस्याएँ थी, जैसे गरीबी, बीमारी और धार्मिक टकराव। तो धार्मिक खिलाफ बोलने वाले कई लोगों को सजा का डर था, इसलिए वह अमेरिका भाग जाते थे और वहाँ अपना नए सिरे से अपना जीवन को शुरू करते थे, शुरुआत करते थे। अठारहवीं सदी तक भारत और चीन दुनिया के सबसे धनी देश हुआ करते थे। अठारहवीं शताब्दी तक भारत और चीन दुनिया के सबसे धनी देश। चाइना तो आज भी बहुत डेवलप हो गया, बहुत आगे है, भारत उसके तुलना में तो भारत बहुत ही पीछे है। लेकिन चीन ने पंद्रहवीं शताब्दी से ही बाहरी संपर्क का अंकुश लगाना शुरू कर दिया था। बाहरी संपर्क का संपर्क पर अंकुश लगाना शुरू कर दिया था पंद्रहवीं शताब्दी से ही चीन। इस तरह से चीन दुनिया के बाकी हिस्सों से अलग थलग हो गया था। चीन के घटते प्रभाव, अमेरिका के बढ़ते प्रभाव के कारण विश्व के व्यापार का केंद्र बिंदु यूरोप की तरफ शिफ्ट कर रहा था। उन्नीसवीं शताब्दी में एटीन फिफ्टीन से नाइनटीन फोर्टीन तक अगर हम देखें तो उन्नीसवीं शताब्दी के विश्व तेजी से बदल रहा था और इस अवधि में सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और तकनीकी क्षेत्र में बड़े बदलाव भी हुए, जिनके कारण विभिन्न देशों के रिश्तों को समीकरण में अभूतपूर्व बदलाव देखने को मिला। और अर्थशास्त्री मानते हैं कि आर्थिक आदान प्रदान तीन प्रकार से हो, होते हैं, जो जैसे हो गया पहला व्यापार का आदान प्रदान, श्रम का आदान प्रदान और पूंजी का आदान प्रदान। तो ये इस प्रकार से आदान प्रदान की प्रक्रिया तीन प्रकार से होता है। तो इसके फलस्वरूप इन नए स्थान पर चेचक तो आपको चेचक का बीमारी से अमेरिका का नुकसान हुआ और जो इस पर और अमेरिका को जब नुकसान हुआ तो यूरोपीय कंट्री का अमेरिका पर विजय पाने का एक माध्यम मिला और इस प्रकार से विजय पाया अमेरिका पर। अठारहवीं शताब्दी का काफ़ी समय बीत जाने के बाद भी चीन और भारत दुनिया के देशों से बहुत अमीर थे। चीन और भारत दुनिया के और जो बाकी देश थे उनसे बहुत अमीर थे। और चाइना तो पंद्रहवीं शताब्दी में ही अपने बाहर वाला लोगों को, बाहरी लोगों को आने आने से पर अंकुश लगा दिया था। अब हमारा टॉपिक है उन्नीसवीं शताब्दी। तो उन्नीसवीं शताब्दी में को देखेंगे 1815 से 1914 तक 19वीं शताब्दी की दुनिया तेज़ी से बदलने लगी थी और आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक, संस्कृति और तकनीकी कारकों ने पूरे के पूरे समाजों को काया पलट दी और विशेष विदेश संबंधों को नए धरे में ढाल दिया। अर्थशास्त्रीय अर्थशास्त्रियों के द्वारा बताया गया है कि अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक विनिमय में तीन तरह की गतियों का प्रवाह, जैसे व्यापार का आदान प्रदान, श्रम का आदान प्रदान, पूंजी का आदान प्रदान। तो तीन प्रकार के आर्थिक विनिमय का आदान प्रदान होता है। तो इन तीनों तरह के प्रवाह एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और लोगों के जीवन को प्रभावित करते हैं। ये तीन तरह का जो प्रवाह है श्रम का आदान प्रदान, व्यापार का आदान प्रदान, पूंजी का आदान प्रदान, ये तीनों प्रकार के प्रवाह एक दूसरे से, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और लोगों को जीवन को प्रभावित करते हैं। तो कभी-कभी इन कारकों के बीच मौजूद संबंध भी टूट जाते हैं, जैसे कि वस्तुओं या पूंजी की आवाजाही के मुकाबले श्रमिकों की आवाजाही पर प्राय ज़्यादा शर्तें और बंदिशें लगाई जाती है। फिर भी यदि हम इन तीनों प्रवाहों का एक साथ अध्ययन करें तो 19वीं शताब्दी की अर्थव्यवस्था को ज़्यादा अच्छी तरह से समझ सकते हैं। तो विश्व अर्थव्यवस्था का निर्माण कैसे हुआ, तो इसको समझने के लिए सबसे पहले हम जानते हैं कि औद्योगिक यूरोप के खाद्य उत्पादन और उपभोग के बदले बदलते रुझानों पर विचार करें तो सबसे ज़्यादा सबसे बेहतर होगा। तो यूरोप में भोजन के उत्पादन और उपभोक्ता का बदलाव स्वरूप अक्सर भोजन के मामले में हर देश आत्मनिर्भर होना चाहता है, लेकिन यूरोप के लिए आत्मनिर्भर होने का अर्थ था लोगों के लिए घटिया क्वालिटी का भोजन मिलना। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे विश्व अर्थव्यवस्था का उदय, क्योंकि अगर इसी में हम इस टॉपिक को लेते हैं इसी वीडियो में तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, साथ में शेयर भी ज़रूर करें। Thank you.